खबरों के निश्पक्ष विश्लेशन के लिए सब्सक्राइब करें जन्तन्तर टीवी एड प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट लालू प्रसाद यादव का भी इलाज वही डॉक्टर कर रहे थे इसलिए हो सकता है कि उनकी भी जाच करनी पड़े लालू प्रसाद कर रांची के रिम्स में इलाज कर रहे डॉक्टर उमेश प्रसाद की यूनिट का एक मरीज कोरोना पॉजिटिव निकला है रिम्स लालू को डाइरेक्ट नहीं देखेंगे फोन पर ही उनको सलाह देंगे ऐसा माना जा रहा है कि फिलाल डॉक्टर और उनके स्टाफ का रिपोर्ट आने के बाद अगर कुछ गरबड़ी आती है तो लालू का भी सैंपल लिया जा सकता है हाला कि अभी तक इस पर कोई आधिकारिक फैसला नहीं हुआ है तो लालू प्रसाद यादव के डॉक्टर का एक मरीज कोरोना पॉजिटिव पाया गया है जिसके चलते कुछ डॉक्टर्स और कुछ नर्स ऐसी है जुन्हें कॉरिंटीन सेंटर में रख दिया गया है वहाँ पर उन्हें कुछ दिरों के लिए रखा जाएगा जिसके बाद उनकी रिपोर्ट सामने आएंगे इतना ही नहीं आपको हम यह बता दे कि फिलाल लालू प्रसाद यादव के डॉक्टर उनसे फोन पर बाच्चित कर सारी जानकारी ले रहे है अभिशेख हमारे समवादाता हमारे साथ जुड़ गए है अभिशेख क्या कुछ पूरी जानकारी मिल पारी है ये मैं बता दू कि डिम्स में लालू प्रसाद यादो का इलाज पर जहे हैं, डॉक्टर उमोद के यूनित का एक जो मरीज है उसका रिपोर्ट जो है पोजिटीव आया था, उसके बाद जो है फिलाल जितने भी उस उनिट के डॉक्टर है सब को सब का जो ब्लड है सिंपल के लिए भेज दिया गया है सिंपल करिकोट आने के बाद ही जो डॉक्टर है वो लालु यादो का इलाज कर पाएंगे फिलहाल अभी फून के दौरा ही लालु यादो के कंसर्ट में है जे चरिया अभी शेक लगतार नजर बनाए रखी आगे भी हम आपसे अपडेट लेते रहेंगे फिलाल बबबश शुक्रियास तमाम जानकारी के लिए तो आपको हम बता दे कि जिस तरीके से देखा जा रहा है लालु प्रसाद यादव के डॉक्टर का एक मरीज जो की कोरुना पॉजिटिव पाया गया है उसके बाद से ही तमाम जितने भी डॉक्टर स्वास्तेकर्मी नर्स थे उन्हें कॉरिंटिन सेंटर में रख दिया गया है लेकिन लगाता ये कहा जा रहा है कि लालु प्रसाद यादव के भी रिपोर्ट्स देखने होंगे और उनकी भी जांच करनी होगी कोरुना के मद्दे नजर